Britain के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक का एक बार फिर से पुलिस से सामना हो गया है। दरअसल कभी लॉकडाउन के नियम तोड़े तो कभी ट्रैफिक नियमों की अनदेखी की, और अब एक और नियम तोड़कर ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ने फिर से मुसीबत मोल ली है। दरअसल इस बार मामला ऋषि सुनक के पालतू कुत्ते से जुड़ा हुआ है, जिसकी वजह से वो एक बार फिर परेशानी में है। ऋषि सुनक और उनके परिवार को सेंट्रल लंदन के हाइड पार्क में बिना लिश के अपने कुत्ते को घुमाते हुए देखा गया, लेकिन इस पार्क में साफ संकेत है कि वन्य जीवों को टहलाने के लिए उन्हें चेन से बांधना जरूरी है। Social media पर एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें ऋषि सुनक और उनकी पत्नी एक कुत्ते के साथ सेंट्रल लंदन के पार्क में घूम रहे हैं। वीडियो की चर्चा तब शुरू हुई जब पीएम ऋषि सुनक को बिना लिश के अपने कुत्ते को घुमाते हुए देखा गया। नियम के मुताबिक इस पार्क में अगर कोई अपना पालतू जानवर टहलाने या घुमाने के लिए लाता है तो उसे चेन से बांधना जरूरी है, लेकिन ऋषि सुनक ने ऐसा नहीं किया था, जिसकी वजह से पार्क में मौजूद एक अधिकारी ने उन्हें रोका और नियमों की याद दिलाई। रिपोर्ट्स के मुताबिक जब मेट्रोपॉलिटन पुलिस पार्क पहुंची तो उन्हें देखकर नोवा नाम का ऋषि सुनक का कुत्ता भौंकने भी लगा। पुलिस ने बाद में एक बयान में ऋषि सुनक की पत्नी अक्षता मूर्ति का जिक्र करते हुए कहा कि उस समय मौजूद एक अधिकारी ने पीएम ऋषि सुनक और उनके परिवार से बात की और नियमों का पालन करने के लिए कहा। इसके बाद कुत्ते को लिश से बांधा गया। आपको बता दें, नियमों की अनदेखी करना ब्रिटिश पीएम ऋषि सुनक के लिए कोई नई बात नहीं है। इससे पहले भी वो कई बार नियम तोड़ चुके हैं। इसी साल जनवरी में कार में सीट बेल्ट नहीं लगाने के लिए उन पर 100 पाउंड का जुर्माना लगाया गया था। इससे पहले साल 2020 में डाउनिंग स्ट्रीट में एक पार्टी में भाग लेने के दौरान उन पर कोविड नियमों के उल्लंघन के मामले में भी जुर्माना लगा था। सुनक उस समय बोरिस जॉनसन की सरकार में वित्त मंत्री थे। उन पर आरोप लगा था कि उन्होंने सामाजिक दूरी पर सरकार के कोविड नियमों का उल्लंघन किया है। आपको बता दें, 42 साल के ऋषि सुनक का जन्म ब्रिटेन के साउथैम्पटन में एक भारतीय परिवार के यहाँ हुआ था। उनके दादा दादी का ताल्लुक पंजाब से था। फार्मासिस्ट मां और डॉक्टर पिता के बेटे सुनक ने इंग्लैंड के सबसे प्रसिद्ध स्कूलों में से एक विंचेस्टर से पढ़ाई की है। इसके बाद वो आगे की पढ़ाई के लिए ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय चले गए। उन्होंने Goldman Sachs Group Inc में काम किया और बाद में अमेरिका के कैलिफोर्निया में स्थित स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से एमबीए किया। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री चुने जाने के बाद से ऋषि सुनक अपने परिवार के साथ 10 डाउनिंग स्ट्रीट में रहने लगे हैं। सुनक के साथ उनका कुत्ता नोवा भी इसी घर में रहता है। इसकी तस्वीर भी ब्रिटिश पीएम ने अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट की थी।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।